हेलो एवरीवन, कैसे हो सभी? आई होप सभी अच्छे होंगे। तो देखो, जैसा कि मैंने काफ़ी टाइम पहले एक फैकल्टी की रिक्वायरमेंट डाली थी physics tadka चैनल पे और काफ़ी रिज्यूम आए थे, उनके बेसिस पे मैंने काफ़ी रिज्यूम को देखने के बाद में फाइनली physics tadka team में जो फैकल्टीज़ है वो ऐड होने जा रही है यहाँ पे, और मैं यहाँ पे अभी कुछ देर में तुम्हें तुम्हारे सामने वो फैकल्टी होगी लॉन्च करेंगे। सबसे पहले तो मैं देखो रीज़न क्या है physics tadka team जुड़ने का, physics tadka में फैकल्टी रिक्वायरमेंट का क्या रीज़न है। देखो सबसे पहले तो हमें काफ़ी कोर्सेज पे आगे आने वाले टाइम में बहुत सारे कोर्सेज पे काम करना है। सिर्फ गेट और नेट तक ही सीमित नहीं रहेंगे, गेट नेट के अलावा भी हायर एजुकेशन में बीएससी के बाद में जो भी एग्ज़ाम होते हैं हायर एजुकेशन में, चाहे आईआईटी जैम का एग्ज़ाम हो, चाहे वो पीजीटी का एग्ज़ाम हो, चाहे वो jest का एग्ज़ाम हो, barc का एग्ज़ाम हो, barc का इंटरव्यू हो, इन सभी के लिए भी अपने डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कोर्सेज लेके आते रहेंगे। डिफरेंट डिफरेंट टाइप की टेस्ट सीरीज़ होगी और रिलेवेंट टेस्ट सीरीज़ होगी। तो काम को बहुत अच्छे से बेहतर करने के लिए, कंटेंट पे बहुत अच्छे से काम करने के लिए, ठीक है, फैकल्टी की रिक्वायरमेंट थी, टीम की रिक्वायरमेंट थी, ठीक है। एक मतलब लोग ज़्यादा होंगे, टीम होगी और बहुत टैलेंटेड लोग होंगे साथ में, तो चीज़ें बहुत अच्छे से बेहतर होगी और तुम्हें भी बहुत अच्छा डिलीवर कर पाएंगे, ठीक है, और अफोर्डेबल प्राइस में भी बहुत सारी चीज़ें डिलीवर कर पाएंगे। तो इस वजह से फैकल्टी की रिक्वायरमेंट है। तो फाइनली हमारे साथ में जो निखिल सर है, फैकल्टी निखिल सर, वो फाइनली हमारे साथ में जुड़ चुके हैं और काफ़ी टाइम से हमारे साथ में काम भी कर रहे हैं, लगभग बीस दिन हो चुके हैं और S S C I M D की टेस्ट सीरीज़ पे भी काम किया, बाकी गेट की जो टेस्ट सीरीज़ है उसकी प्रिपरेशन चल रही है, उस पर भी काम चल रहा है। तो निखिल सर से पहले सबसे पहले मैं उनका जो क्वालिफिकेशन है इसके बारे में बता देता हूँ, फिर निखिल सर से इंट्रोड्यूस करवा देता हूँ और फिर उसके बाद में निखिल सर से निखिल सर से मैं रिक्वेस्ट करूँगा वो बताए भी एग्ज़ाम को कैसे क्वालिफाई करना है, किन किन बातों का ध्यान रखना है, कौन सी मिस्टेक्स नहीं होनी चाहिए during the preparation of examination. ठीक है, सबसे पहले मैं क्वालिफिकेशन की बात करें तो निखिल सर ने क्या क्या किया है, क्या क्या क्वालिफिकेशन है। सबसे पहले बात करें, देखो जो physics tadka Institute है उसका मेन मोटिवेशन है कि जो भी बच्चे यहाँ पे आ रहे हैं, चाहे यूट्यूब के थ्रू, चाहे ऐप के थ्रू या वेबसाइट के थ्रू, टेस्ट सीरीज़ के थ्रू, उन बच्चों का एग्ज़ाम क्वालिफाई हो। मेन फोकस रहेगा कि एग्ज़ाम क्वालिफाई करना, ठीक है। तो इसी वजह से तो मैं जो physics tadka faculty है, जो टीम है, निखिल सर है, उनका मेन जो एक्सपीरियंस है वो इसी में ही है। उन्होंने काफ़ी अलग अलग टाइप के एग्ज़ाम क्वालिफाई किए हैं। जैसे सबसे पहला नेट जेआरएफ का जो एग्ज़ाम है वो क्वालिफाई किया और रिसेंट में ही क्वालिफाई किया, जो सबसे टफेस्ट पेपर हुआ था वो वाला एग्ज़ाम क्वालिफाई किया अभी दो हज़ार बाईस में जो एग्ज़ाम हुआ था। ऑल इंडिया रैंक 54 थी इसमें। इसके साथ में गेट का जो एग्ज़ाम है वो भी क्वालिफाई किया, ऑल इंडिया रैंक 121 है, काफ़ी अच्छी रैंक्स है ये, ठीक है। jest का एग्ज़ाम भी क्वालिफाई किया और jest का एग्ज़ाम थोड़ा टफ एग्ज़ाम होता है, ठीक है, वो भी क्वालिफाई किया, 131 रैंक है। और इसके साथ में टीफर सबसे टफेस्ट एग्ज़ाम है फिजिक्स का, वो भी क्वालिफाई किया है।
इसके साथ में barc का एग्ज़ाम भी दो बार क्वालिफाई किया है, ठीक है। barc का एग्ज़ाम साइंटिस्ट के लिए होता है, सभी को पता होगा, और जो भी एमएससी कर रहे होते हैं स्टूडेंट उनकी एक इच्छा होती है कि हम साइंटिस्ट बने, तो साइंटिस्ट का एग्ज़ाम भी काफ़ी क्वालिफाई किया। H TET P G T physics का एग्ज़ाम क्वालिफाई किया। इसके साथ में काफ़ी जगह से पीएचडी भी ऑफर हुई है, जैसे IIT Indore, UG UGC DI Indore, not IIT Indore, IIT Dhanbad, IIT Dharwad, IIT Jodhpur, यहाँ से पीएचडी भी ऑफर हुई है, लेकिन पीएचडी के लिए नहीं गई क्योंकि मोटिवेशन कुछ अलग था, टीचिंग लाइन में जाना था, इस वजह से पीएचडी ज्वाइन नहीं की। तो बाकी देखो क्वालिफिकेशन एग्ज़ाम काफ़ी सारे क्वालिफाई किए हैं, तो एक अच्छा खासा एक्सपीरियंस है एग्ज़ाम को कैसे क्वालिफाई करना, और रिक्वायरमेंट भी यही थी physics tadka team को, physics tadka team की मेन यही रिक्वायरमेंट है कि ऐसी फैकल्टीज़ हो हमारे साथ में, ऐसे लोग हो हमारे साथ में जो काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड हो। और निखिल सर मेरे से काफ़ी बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है, बहुत सारे एग्ज़ाम क्वालिफाई किए हैं, बहुत ज़्यादा मेहनती भी है, हार्ड वर्किंग भी है, तो ऐसे लोगों की रिक्वायरमेंट थी और साथ में है। और बहुत फॉर्चुनेट हूँ मैं भी, और physics tadka team भी काफ़ी ज़्यादा फॉर्चुनेट है कि ऐसे लोग हमारे साथ में है। तो निखिल सर तुम्हें बताएंगे, यहाँ पे निखिल सर को इंट्रोड्यूस करूँगा मैं, निखिल सर का वेलकम करेंगे। निखिल सर तुम्हें बताएंगे कि एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, कौन सी मिस्टेक्स हमें नहीं करनी, इन सारी बातों पे निखिल सर डिस्कशन करेंगे। उसके बाद में अपने कुछ, उसके बाद में मैं बताऊंगा भी कौन कौन से अपकमिंग क्या क्या तुम्हें देखने को मिल सकता है, उसके बाद में तुम्हें थोड़ा सा आइडिया दे दूंगा, ठीक है। बाकी आने वाले टाइम में निखिल सर है हमारे साथ में, कंटिन्यू रहेंगे, ट्वेंटी फोर सेवन अवेलेबल रहेंगे जब भी तुम्हें कोई भी रिक्वायरमेंट हो, ठीक है। तो वेलकम करता हूँ निखिल सर का। निखिल सर आए।
Hope all of you are doing well. So काफ़ी आइडिया आपको मुकेश सर ने दे दिया है कि मैं physics tadka team से जुड़ने वाला हूँ और इस physics tadka team का, physics tadka चैनल का, ऐप का टेस्ट सीरीज वो आ रही होंगी, जो बैचेज आ रहे होंगे, मोटो एक ही रहने वाला है कि तुम्हारे एग्जाम्स कैसे क्वालिफाई हो और तुमने जो ड्रीम्स देखे हैं फिजिक्स रिलेटेड वो हम कैसे फुलफिल कर पाएँ। जो अपकमिंग जो हमारे बैचेज होंगे उनके बारे में आपको मुकेश सर बता रहे होंगे थोड़ी देर बाद। अब हम थोड़ा सा जनरल डिस्कशन कर लेते हैं कि जो एग्ज़ाम्स हैं, जो एग्ज़ाम तुम्हारे आने वाले हैं, गेट का एग्ज़ाम आने वाला है, उसके बाद jest का एग्ज़ाम होगा, टिफर होगा, barc होगा, ये सारे एग्ज़ाम तुम्हारे आने वाले हैं। तो आई होप कि तुम्हारी जो प्रिपरेशन है बहुत अच्छे से चल रही होगी। S S C I M D के बच्चों का भी एग्ज़ाम अभी सिक्सटीन दिसंबर के अप्रोक्सीमेट है, उसके लिए भी हमने टेस्ट सीरीज और कोर्स लॉन्च किया था, जैसे जिसका कि हमें बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला है, जितना हमने सोचा था उससे भी बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्स मिला है। Almost seven fifty student test series में इनरोल हैं और थ्री हंड्रेड प्लस स्टूडेंट हमारे कोर्स में भी इनरोल हैं। तो हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि जो तुम मतलब रिटर्न एग्जाम जो तुम्हारे होने वाले हैं अभी गेट नेट, उनकी तुम प्रिपरेशन कैसे कर सकते हो, ठीक है, और तुम्हें उनकी प्रिपरेशन कब स्टार्ट करनी चाहिए। मेरे जो पास्ट एक्सपीरियंसेस हैं एग्जाम्स के, उनके थ्रू मैं ट्राई करूँगा कि मैं तुम्हें बहुत अच्छे से गाइड कर पाऊँ और हम बहुत जल्दी ही क्वालिफाई कर लें सारे एग्जाम जो तुम्हारे आने वाले हैं। तो सबसे पहले हम एक थोड़ा सा जनरल आइडिया लेते हैं नेट का तुम्हारा एग्जाम आता है, गेट का एग्जाम आता है, टिफर का एग्जाम आता है और barc का एग्जाम आता है और jest का जो एग्जाम आता है, इन सब का सिलेबस सेम ही रहता है, ठीक है। नाइन सब्जेक्ट होते हैं, मुझे लगता नहीं तुम्हें बताने की जरूरत है कौन से कौन से सब्जेक्ट होते हैं, पेपर पैटर्न क्या आता है। होपफुली तुमने सारा एनालाइज कर रखा होगा पहले से, पर थोड़ा सा प्रिपरेशन का मैं आइडिया तुम्हें दूंगा कि, या फिर कह सकते हो कि मैंने कैसे प्रिपरेशन की थी उसकी, उसके ओरिएंट रह के मैं ट्राई करूँगा कि मैं तुम्हें इसमें गाइड कर पाऊँ। तो देखो, सबसे पहले सिंपलेस्ट वे हो, एक सिंपलेस्ट वे होता है, बहुत ज़्यादा घुमाने की चीज़ों को जरूरत नहीं होती कि ये स्ट्रेटजी है, ये चीज़ ऐसे ऐसी नहीं, ऐसा नहीं, बिल्कुल सिंपलेस्ट वे में चलना चाहिए। सबसे पहले थ्योरी कंप्लीट की जाए, कोई भी सब्जेक्ट है उसकी थ्योरी पढ़ो, उसके असाइनमेंट करो, उसके असाइनमेंट कर लिए, ठीक है। नोट्स थ्योरी के बाद पढ़ने के बाद जो तुमने चाहे बुक से पढ़ी है, सेल्फ किया है या फिर लेक्चर्स से देखा है किसी भी कोचिंग से, तो उनकी थ्योरी देखने के बाद आप उनके नोट्स बना लीजिए और उसके बाद असाइनमेंट सॉल्व कर दीजिए। उसके बाद आप टेस्ट दीजिए, उसके जो वीकली टेस्ट तुम्हारे होते हैं या जो मंथली होते हैं, जैसे भी तुम्हारे टेस्ट होते हैं उनसे वो सब टेस्ट आप अटेम्प्ट कीजिए। उसके बाद आप शॉर्ट नोट्स प्रिपेयर कीजिए, ठीक है। और शॉर्ट नोट्स ये ट्राई कभी मत कीजिए कि शॉर्ट नोट्स आप किसी भी दूसरे स्टूडेंट की यूज़ कर रहे हो। शॉर्ट नोट्स हमेशा खुद के होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि सिर्फ आपको ही पता है आपका कौन सा पोर्शन वीक है, किस पोर्शन से कितने फॉर्मूले या कितने पॉइंट तुम्हें निकाल के अपने शॉर्ट नोट्स में डालने हैं, वो सिर्फ तुम ही जानते हो। इतना सब होने के बाद ये सारी चीज़ तुम्हें फॉलो करनी होती है नाइन के नाइन सब्जेक्ट के लिए। एट सब्जेक्ट में नहीं प्रिपेयर करने, नाइन के नाइन करने। क्यों? क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, तो तुम कोई भी एक सब्जेक्ट स्किप नहीं करके जा सकते। इसके बाद तुम्हारे लिए ज़रूरी है एक relevant test series. Relevant test series का मतलब मीन यहाँ क्या है कि रिलेवेंट ही क्यों होनी चाहिए। तुम नेट के क्वेश्चन प्रैक्टिस करके एसएससी आईएमडी का एग्जाम नहीं दे सकते, तुम गेट का क्वेश्चन प्रैक्टिस करके ये नहीं सोच सकते कि तुम्हारा टीफर क्वालिफाई हो जाएगा। जिस एग्जाम का जो लेवल है उसकी एक डेप्थ एनालिसिस होने के बाद कि उसमें किस प्रकार का क्वेश्चन लेवल आता है, क्या जस्ट सपोज that कि तुम्हारा गेट का एग्जाम है वो तीन घंटे का होता है और उसमें सिक्सटी फाइव क्वेश्चन आता है, तो उसका क्वेश्चन इस प्रकार से ही डिजाइन किया जाता है कि वो थ्री आवर्स के अंदर तुम कंप्लीटली अटेम्प्ट कर पाओ। तो वो एनालिसिस के बाद जो टेस्ट सीरीज बनती है उस एग्जाम से रिलेवेंट, उसको यहाँ मैं रिलेवेंट टेस्ट सीरीज कह रहा हूँ, तो वो ज़रूरी है तुम वो अटेम्प्ट करो। इतना सब करने के बाद मुझे नहीं लगता कि तुम्हें कहीं दिक्कत रह जाती है कोई भी एग्जाम क्वालिफाई करने के अंदर। ध्यान रहे थ्योरी बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ी, एक बार तुमने लेक्चर देख लिया है, नोट्स बना लिए हैं, उसको एक बार रिवाइज कर लो, सफिशिएंट है, ताकि तुम्हें हर टॉपिक की डीप अंडरस्टैंडिंग आ जाए। जब तुम एग्जाम में क्वेश्चन देखो तो तुम्हें पता रहे कि इसमें ये, ये बोलने की ट्राई गई है, की गई है या फिर यहाँ पे ये, ये पूछना चाह रहा है। उसके लिए तुम्हें थ्योरी करनी होती है। उसके बाद तुम असाइनमेंट करो, टेस्ट दो, शॉर्ट नोट्स बनाओ, और याद रहे इन सब चीज़ का रिवीजन बहुत ज़रूरी है। बच्चे क्या करते हैं, बच्चे रिवाइज करते हैं थ्योरी, वो मुझे लगता है एक बैकलॉग है, मतलब वहाँ वो गलती कर रहे हैं।
थ्योरी तुम्हें एक से दो बार पढ़ ली तुमने तो उसके बाद तुम ट्राई करो तुम रिवाइज कर पाओ। असाइनमेंट हो गया, टेस्ट सीरीज हो गया, शॉर्ट नोट्स तो तुम्हारे हो गए, और उसके बाद एक अच्छी टेस्ट सीरीज लगा लो, बस इतना सफिशिएंट है। और इसके बाद हम थोड़ा सा ये भी डिस्कस कर सकते हैं कि क्या तुम गलतियां करते हो अपनी प्रिपरेशन के अंदर, जिससे कि मैं देखता हूँ बच्चे दो साल से तीन साल से प्रिपेयर कर रहे हैं पर उनके एग्जाम क्वालिफाई नहीं हो रहे हैं। तो मुझे लगता है मैंने मतलब काफ़ी टाइम से मैं बच्चों को गाइडेंस दे रहा हूँ इन एग्जाम से रिलेटेड, और जो कि मैंने फील किया कि बच्चे कहाँ गलतियाँ करते हैं, तो वो मैं तुम्हें थोड़ा सा बताना चाहूँगा। पहली गलती बच्चे करते हैं स्टैंडर्ड बुक्स पे जाके। हाँ, ये हो सकता है तुम्हें लग रहा हो सर क्या करें, स्टैंडर्ड बुक्स पे क्यों नहीं जाना चाहिए। स्टैंडर्ड बुक्स पे जाना चाहिए तुम्हें, पर ड्यूरिंग ओनली एमएससी या फिर एमएससी के बाद जब तुमने नेट की प्रिपरेशन फिनिश कर ली है, नेट गेट का तुम्हारा एग्जाम क्वालिफाई हो गया या तुम्हारे पास सफिशिएंट टाइम है, तब तुम उन पे जा सकते हो। बट स्टैंडर्ड बुक्स पे तुम्हें उस टाइम नहीं जाना चाहिए जब तुम नेट गेट की प्रिपरेशन कर रहे हो। तुम्हारे पास सिक्स टू एट मंथ होते हैं, उस ड्यूरेशन के अंदर तुम्हें स्टैंडर्ड बुक्स नहीं पढ़नी चाहिए, क्योंकि इलेक्ट्रोडायनेमिक्स की अगर मैं बात करूं, सपोज दैट एक सब्जेक्ट है हमारे पास इलेक्ट्रोडायनेमिक्स, तो उसके लिए अगर तुम स्टैंडर्ड बुक्स पे जाते हो तो तुम कौन से कौन से बुक पढ़ोगे? सादिकू पढ़ोगे या सत्यप्रकाश पढ़ोगे या फिर ग्रिफिथ पढ़ोगे। तुम्हारे पास इतना टाइम नहीं होता है छः से आठ महीने के अंदर कि तुम सारी स्टैंडर्ड बुक्स फॉलो कर पाओ। इसलिए वो काम टीचर का है कि वो जब तुम्हें असाइनमेंट क्रिएट कर रहा है, क्लास में क्वेश्चन करवा रहा है, तो उनके अंदर ही थोड़े थोड़े क्वेश्चन उनके इंक्लूड कर दे जो ता, ताकि तुम एक हायर लेवल फील करो उस फिजिक्स के अंदर। तो तुम्हें स्टैंडर्ड बुक्स खुद से फॉलो नहीं करनी होती, क्योंकि तुम्हें तुम पढ़ रहे होगे गेट का और तुम पैटर्न फॉलो कर लोगे टिफर का, लेवल उस लेवल पे चले जाओगे, जिससे कि तुम्हें दिक्कत आएगी अपना सिलेबस कंप्लीट करने में और अपनी जो टाइम बाउंडेशन है तुम्हारे पास सिक्स से एट मंथ, उसके अंदर तुम्हें ख़त्म करना होता है सब कुछ, रिवीजन भी करना होता है, टेस्ट सीरीज भी फिनिश करनी होती है, वो नहीं हो पाएगा फिर। तो आप ये ध्यान रखें कि आप स्टैंडर्ड बुक्स में ना जाएं ड्यूरिंग अपनी प्रिपरेशन, ठीक है। ये तुम एग्जाम क्वालिफाई होने के बाद इंटरव्यू की जब प्रिपरेशन कर रहे हो तो उसके लिए भी तुम कॉन्टैक्ट कर सकते हो physics tadka team को, उसके लिए भी आपको गाइड किया जाएगा। पर उसके लिए भी आप स्टैंडर्ड बुक्स कुछ होती है, जैसे कि मैं बोलूँ तो बाइजर हो गया, बाइजर हो गया, अगर तुम क्वांटम प्रिपेयर कर रहे हो तो जेटली हो गई, और न्यूक्लियर फॉलो कर रहे हो तो डीसी टाइल हो गई। ये काफ़ी बुक्स हैं जो आप इंटरव्यू के टाइम पे फॉलो कर सकते हो। बट ब्लाइंडली तुम कुछ भी फॉलो मत करो, स्टैंडर्ड बुक भी फॉलो मत करो, गाइडेंस लो अपने मेंटर से, अपने जो आप जिससे आप गाइडेंस लेते हो, तो आपके जो टीचर्स हैं उनसे गाइडेंस लो कि सर मैं कैसे कैसे क्या क्या प्रिपेयर कर सकता हूँ, क्योंकि आप अकेले प्रिपेयर कर रहे हो और उन्होंने सौ से ज़्यादा पता नहीं कितने कितने बच्चों को मेंटर किया होता है, गाइड किया होता है, तो वो आपको एक बेटर बता बेटर बता अंडरस्टैंडिंग दे सकते हैं उस फिनोमेना की कि क्या तुम्हें आगे चलना, किस चीज़ को लेके तुम्हें आगे चलना चाहिए और कहाँ तुम बेटर निकाल पाओगे चीज़ें, ठीक है। स्टैंडर्ड बुक्स में तुम्हें नहीं जाना चाहिए। दूसरा, थ्योरी बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं बच्चे, थ्योरी बहुत ज़्यादा नहीं पढ़नी चाहिए। थ्योरी एग्जाम को एग्जाम के अंदर आते हैं क्वेश्चन, तो सिंपल सी बात है, एग्जाम में अगर क्वेश्चन आने वाले हैं तुम्हारा ध्यान भी प्रॉब्लम ओरिएंटेड होना चाहिए, ठीक है। थ्योरी तुमने एक बार पढ़ी, नोट्स देख लिए, उसके बाद तुम प्रॉब्लम्स लगाओ, कोई दिक्कत नहीं है। और रिवीजन करो ना, तो बच्चे क्या करते हैं, रिवीजन के नाम पे थ्योरी रिवाइज करते हैं, जिससे कि उन्हें टेन से ट्वेंटी परसेंट ही बेनिफिट होता है। बट मैं कहूँगा तुम्हें कि हमेशा प्रॉब्लम्स रिवाइज करो। तुम्हारे नोट्स में प्रॉब्लम्स होगी, असाइनमेंट में प्रॉब्लम्स होगी, टेस्ट सीरीज में प्रॉब्लम्स होगी, आप उनको बार बार रिवाइज करो, ताकि आप जितने भी टाइप के क्वेश्चन देख रहे हैं, होपफुली 900 टू 1000 तक तुम प्रॉब्लम्स देख लेते हैं, तो इतने टाइप के क्वेश्चन अगर तुम्हारे तैयार हैं तो आप उन्हीं को रिवाइज करो, ना कि अदर स्टफ पे चले जाओ। तीसरी बात, ये जो फेज होती है तुम्हारी प्रिपरेशन के अंदर, बच्चे फेज इस फेज से गुजरते हैं। जब तुम्हें लग रहा होगा सब कुछ टाइमली हो रहा है, तुम्हारी प्रिपरेशन अच्छी चल रही है, तो तुम इस पॉइंट पे होते हो। पर जब तुम्हें लग रहा होगा थोड़ी सी भी नेगेटिव एनर्जी फील हो रही होती है, क्योंकि ये जो एज फैक्टर है 23 से 25 वाला, इसी इसी दौरान बच्चे प्रिपरेशन करते हैं, तो कभी हाई फील कर रहे होते हैं कि सब कुछ टाइम से हो रहा होगा, एग्जाम निकल रहे होंगे, और तुम ये फेज भी देख रहे होगे कि एग्जाम नहीं निकल रहे। और ये ये सिर्फ तुम्हारे साथ नहीं होता, ये सबके साथ होता है। मैंने प्रिपरेशन की थी तो मेरे साथ भी होता था। तो आपका ज़रूरी है आपके लिए कि इस पॉइंट के ऊपर आप बच्चों से कनेक्टेड रहें, वो आप अपने टीचर से कनेक्ट में कंटेक्ट में रहें, कॉन्टैक्ट में रहें, और बच्चों से भी कॉन्टैक्ट में रहें, जो आपके साथ वाले जो बच्चे प्रिपेयर कर रहे हैं उनसे आप कॉन्टैक्ट में रहो, डिस्कशन करो। प्रॉब्लम्स का जितना ज़्यादा डिस्कशन होगा उतना उतना बेटर रिजल्ट निकल के आएगा तुम्हारी अंडरस्टैंडिंग के अंदर। तो डिस्कशन करें, और जब भी तुम इस फेज पे होते हो तो अपने मेंटर या फिर अपने जो तुम्हारे टीचर हैं उनसे कॉन्टैक्ट में रहो, तुम और बेटर कर पाओ। बस यही है। और जो तुम्हारे अपकमिंग एग्जाम आ रहे होंगे उनकी अलग अलग स्ट्रेटजी वीडियो भी तुम्हें इस चैनल पे देखने को मिल जाएगी। मेरे जो इंटरव्यू एक्सपीरियंस है टिफर के, barc के, वेरियस पीएचडी इंस्टीट्यूट्स है, रिसर्च इंस्टीट्यूट है, उनके इंटरव्यू एक्सपीरियंस देखने को मिलेंगे। और सारे एग्जाम के भी हम ट्राई करेंगे कि धीरे धीरे हम इंटरव्यू वो इंटरव्यू बैचेज बैचेज रिव्यू जो एक्सपीरियंस है वो लेके आ सकें। और जो टीचिंग जो एग्जाम्स हुए हमारे रिटर्न रिटर्न एग्जाम है, हम उनके भी ट्राई करेंगे कि हम उनकी स्ट्रेटजी वीडियो भी डाल सकें। और जो भी तुम्हारे एग्जाम होने वाले हैं अपकमिंग, jest है, गेट है, टिफर है, उनकी भी टेस्ट सीरीज physics tadka Institute के साथ आ रही होगी, मतलब ऐप पे, वेबसाइट पे आप उनको एक्सेस कर पाएंगे। तो होपफुली हम बहुत ही बेटर ये हमारी जर्नी होने वाली है, ठीक है। और इसके अंदर हम बहुत अच्छे से बहुत चीज़ें डिलीवर कर पाएंगे होपफुली। और हम आने वाले सिक्स से एट जो मंथ हैं उनके अंदर मैं उम्मीद करता हूँ कि आप अपने सारे जो एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लेंगे। और जो नेट गेट की प्रिपरेशन है वो आपने स्टार्ट कर दी होगी, क्योंकि नेट जेआरएफ का एग्ज़ाम एक ऐसा एग्ज़ाम है जिसके जिसके थ्रू आप सारे एग्ज़ाम कवर करते हो। अगर आपने नेट जेआरएफ का सिलेबस अच्छे से कंप्लीट किया है तो आपका सारा सिलेबस ही कंप्लीट हो जाता है, टिफर का हो चाहे jest का हो चाहे barc का हो, अलग से उनकी प्रिपरेशन की जरूरत नहीं होती। इंस्टेड कि तुम्हारा तुमने बहुत अच्छे से नौ सब्जेक्ट कवर किए हो। तो बस उम्मीद है ये जर्नी अपनी बहुत ही शानदार रहने वाली है। आप अपकमिंग सिक्स से एट मंथ के अंदर सारे एग्जाम क्वालिफाई कर रहे होंगे और होपफुली चाहे आप एमएससी में हैं या फिर आपने एमएससी कर ली है और आपके पास सफिशिएंट टाइम है, ड्यूरिंग एमएससी भी अगर सफिशिएंट टाइम है तो आप नेट गेट की प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। ये एग्ज़ाम तुम्हें बहुत अलग लेवल पे लेके जा सकते हैं। एक नॉर्मल एमएससी स्टूडेंट से ये तुम्हें बहुत अच्छे अच्छे टैक्स के साथ बहुत अच्छी जगह पहुंचा पहुंचा सकते हैं। रिसर्च इंस्टीट्यूट हो गया या आपका कोई टीचिंग फील्ड तुम्हारा है, तुम जाना चाहते हो उसके अंदर तो उस साइड हो गया, या तुम फॉरेन से भी पीएचडी कर सकते हो। जीआरई नाम से एग्जाम होता है, गेट होता है, गेट से आप एमटेक के बाद जा सकते हो फॉरेन भी पीएचडी के लिए। पर वो फ्यूचर की बातें हैं तो उनका हम फ्यूचर में डिस्कशन करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं मुकेश सर को कहूँगा कि वो तुम्हें आने वाले थोड़े से जो टेस्ट सीरीज आने वाली है गेट की और बैचेज आने वाले हैं उनके बारे में थोड़ा सा बता दें। और होपफुली हम सब बहुत ही बढ़िया करने वाले हैं अपकमिंग सिक्स से एट मंथ के अंदर। तो चलो बेस्ट ऑफ लक आने वाले तुम्हारे एग्जाम्स के लिए।
तो आई होप सारी चीज़ें समझ में आई होगी जो भी निखिल सर ने यहाँ पे बताई थी, कैसे एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना है, किन किन बातों का ध्यान रखना है। और इतना एक्सपीरियंस इसी वजह से है क्योंकि बहुत सारे एग्ज़ाम निकाले हैं, ठीक है। ऐसा एक्सपीरियंस मतलब एग्ज़ाम निकाल पाँच से सात एग्ज़ाम, छः सात एग्ज़ाम निकाले हैं तो उसका एक एक्सपीरियंस है कि एग्ज़ाम को कैसे क्वालिफाई किया जाता है। बाकी जिन्होंने, जो बच्चे अब तैयारी कर रहे हैं, जिन्होंने एग्ज़ाम नहीं निकाला हुआ, तो उनको लगता है भाई बुक की तरफ जाना चाहिए, इन चीज़ों की तरफ जाना चाहिए, टाइम वेस्ट होता है वो। और ये चीज़ें मैंने भी काफ़ी बार तुम्हें बताई है, किसी भी एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है तो स्टैंडर्ड बुक्स का सहारा लेना हमें छोड़ना पड़ेगा। तो वो बात सही बताई थी निखिल सर ने कि स्टैंडर्ड बुक जितनी ज़्यादा अपने पढ़ेंगे, क्योंकि मान लो तुम जेटली लेके बैठोगे, ग्रिफिथ लेके बैठोगे, तीन महीने में तुमसे एक बुक कंप्लीट नहीं होगी, ठीक है। लेकिन हमें एग्ज़ाम ओरिएंटेड रहना है, हमें एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है, तो उसके लिए जो जो चीज़ें सर ने बताई वो एकदम रेलेवेंट चीज़ें हैं, उनको उनको अपने थोड़ा सा उन पर फोकस करो, उनको ध्यान में रखो। बाकी अपने यहाँ पे आने वाले टाइम में बहुत सारे कोर्सेज भी लॉन्च हो रहे होंगे, लाइक पीजीटी फिजिक्स का एग्ज़ाम, barc से रिलेटेड भी काफ़ी चीज़ें आ रही होगी, jest से रिलेटेड भी काफ़ी चीज़ें हो रही होगी चैनल पे, ठीक है। गेट का क्रैश कोर्स चल ही रहा है, और क्रैश कोर्स का मैं थोड़ा बता देता हूँ, और काफ़ी बच्चे वेट भी कर रहे हैं। क्रैश कोर्स थोड़ा सा अपना धीरे चल रहा है, लेकिन उसकी जो स्पीड है वो काफ़ी बढ़ जाएगी, क्योंकि मैं भी थोड़ा सा बिजी था आईएमडी के कोर्सेज में, और जो S S C I M D course चल रहा है, आई I T jam का भी थोड़ा सिलेबस कंप्लीट हो गया है लगभग नवंबर लास्ट तक। जो दिसंबर मंथ है उसमें काफ़ी अच्छी स्पीड होगी गेट के क्रैश कोर्स की। लंबी लंबी वीडियो बना दूंगा मैं, ठीक है, जिसमें तुम्हारा दो तीन वीडियो में ही एक एक सब्जेक्ट कंप्लीट हो रहा होगा, तो वो कोई इशू नहीं, वो तुम्हें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, वो भी कंप्लीट हो जाएगा। इसके साथ ही अभी तुम्हें एक वीडियो और देखने को मिलेगी जिसमें अपने गेट की जो टेस्ट सीरीज़ है वो लॉन्च कर रहे होंगे, और बहुत खतरनाक मेहनत की गई है इस टेस्ट सीरीज़ पे, काफ़ी एनालिसिस के बाद में इस टेस्ट सीरीज़ को बनाया गया और बहुत कुछ इसमें तुम्हें देखने को मिलेगा। ऐसी टेस्ट सीरीज़ तुम्हें कभी भी कहीं भी नहीं देखने को मिलेगी। हर एक क्वेश्चन पे एनालिसिस किया गया है। पीवाईक्यू, जो पीवाईक्यू क्वेश्चन है वो बिल्कुल भी इंक्लूड नहीं किए गए, सारे क्वेश्चन लेवल के क्वेश्चन है, और ऐसे क्वेश्चन होंगे जिनको तुम्हें थोड़ा सोचना पड़े, और गेट के लेवल के ही क्वेश्चन होंगे, ऐसा लगेगा तुम गेट का एग्जाम ही दे रहे हो। बहुत कुछ तुम्हें देखने को मिलेगा। अभी कुछ देर में तुम लॉन्च कर देंगे टेस्ट सीरीज, और जिसे ज्वाइन करनी है, जो प्रिपरेशन कर रहा है वो ज़रूर ज्वाइन करें, और काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है।
ठीक है, इसके साथ में कुछ भी पूछना हो, कुछ भी गाइड गाइडेंस लेनी हो तो जो भी सभी लिंक्स है तुम कांटेक्ट कर सकते हो। व्हाट्सअप नंबर भी गिवन है, Telegram group physics tadka Telegram group है वो भी ज्वाइन कर लो, उसमें टाइम टू टाइम सारी चीज़ें अपडेट होती रहती है। और डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करना है तो व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो, बाकी फुल गाइडेंस रहेगी। और कुछ भी आगे करना चाहते हो, एमएससी में हो, एमएससी कर चुके हो, एग्जाम नहीं क्वालिफाई हो रहा, गाइडेंस चाहिए तो वो सारी गाइडेंस यहाँ पे मिलती रहेगी टाइम टू टाइम। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, बाय बाय, टेक केयर।